नमस्कार प्यारे स्टुडेंट्स, जेए ओशियन एकडमी में आप सभी प्यारे छात्रों, प्यारे स्टुडेंट्स, प्यारे सेर्ज सभनी का बहुत-बहुत स्वागत है प्यारे स्टुडेंट्स हमेशा मोटिवेटेड रहें, पढ़ते रहों प्यारे स्टुडेंट्स एंड जो एक नई अपडेट है मैं आपको बताना चाहता हूँ जो आपकी RRB की वेकेंसी हैं, जही की वो जही समेट बाकी आन्य जितने भी पोस्टिंग है इसकी मतलब जो पोस्ट है, इन सारे पोस्टिंग की जो वेकेंसी हैं, प्यारे लाटनों, प्यारे सेर्श रभीयों वो आपका इंड अपरेल या मैं में आपका जो वेकेंसी हैं, वो आपकी रिलीस्ट की जाएंगी, फब्लिस्ट की जाएंगी RRB से RRB हालागी इसका जो पूरा मतलब की प्रावधान है, वो कर चुका है, मतलब की पूरा एक इसका सिस्टेमेटिक बहोरा तयार कर चुका है, और आपको अपरेल मही में देखने को मिल जाएंगी, हब से हब मही तक, यानि अपरेल और मही में इसकी बिट्विन में आपको व आपका सही है, और आपकी वेकंसिस आपकी जल्दी ही क्रियेट कर दी जाएंगी, क्योंकि RRB के तरफ से सारे प्रोसीजर बिल्कुल कंप्लीट कर लिए गया है, यह थी एक छोटी सी अपडेट, आप सभी स्टुडेंट से रिक्वेस्ट है, कि आप जादा से जादा पढ़ाई को लेकर के, और 360 डिगरी रूल को फालो करना, बिल्कुल मत बूलना, उसी रूल पर चलना, और उसी रूल पर पे क्लास भी चलाई जा रही है, प्लास भी कंड़ाई जा रही है, तो आपके लिए इतना मेहनत किया जाता है परे शुडेंट, तो आपको भी एक आपको बस पढ़ाई करना है, बस तुम पढ़ाई करते रहाओ, बाकी सारी responsibility तुम हमारे उपर चोड़ दो, हम लोगों के उपर चोड़ दो, हम लोग सब कुछ देख लेंगे, सिर्फ और सिर्फ आप पढ़ते रही है, बाकी exam निकलवाने की जो responsibility है, जो जिमेंदारी है, पढ़ाई करेंगे, बिल्कुल जादा से जादा पढ़ाई करेंगे, ताकि आप सारे papers को एक साथ क्या करता है, क्लियर करेंगे, आप सब के पर मतलब कि आप सब के साथ मेरी blessings हैं, मेरी blessings हमारी सुपकामनाय हैं, आप सभी के साथ, आप सभी जल्दी से जल्दी, सभी students, पटा-पट से, जितने भी डिस्कॉम की exam होगे, अभी COVID के जो cases, चलना है, इसलिए exam पोस्ट कून कर दिए गये हैं, जब भी आपके examination होते हैं, उन सारी examination में आप success हैं, और RRB JEE के लिए आप फिलहाल बिल्कुल एकदम कमर कसलें, अगर अभी तक आप सोह हैं, अगर अभी भी तुम नहीं जगे हो, तो उट जाओ और सिर्फ और सिर्फ अपने लिए dedicated हो, और पढ़ाई पर ज्यादा से ज्यादा दें, मिलते हैं next session में